साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान वस्तुनिष्ठ अध्यायवार Solved पेपर को देख रहे हैं और यह जो है आपका यूथ पब्लिकेशन के द्वारा यह किताब प्रकाशित की गई है, जिसमें अभी तक विभिन्न परीक्षाओं में जो भी यूपी से संबंधित प्रश्न पूछे गए उन प्रश्नों को अध्यायवार संकलित किया गया है। तो आज की वीडियो में हम लोग जो है इसका चैप्टर नंबर चार और पाँच प्राकृतिक वनस्पतियां, वन्य एवं वन्यजीव तथा नदियां, झीलें एवं आर्द्रभूमि से संबंधित जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों को यहाँ पर हम लोग देखेंगे। इससे पहले के चीज़ों को हम लोग इसके पहले वीडियो में कंप्लीट कर चुके हैं। तो चलिए यहाँ पर हम लोग इसको प्रारंभ करते हैं। एक सेकेंड, यहाँ पर आपका है जलवायु मृदा हो चुका है, प्राकृतिक वनस्पतियां, वन एवं वन्यजीव। देखिए इसमें पहला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य 1975 में स्थापित किया गया था? तो ये जो है आपका कतरनिया घाट जो है वन्यजीव अभ्यारण्य 1975 में स्थापित किया गया था। देखिए यहाँ पर अन्य के बारे में बात करें तो कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य 1975 में, किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य उन्नीस सौ बहत्तर में, चंबल चंबल वन्यजीव अभ्यारण्य 1979 में, उन्नीस सौ उन्यासी में, ठीक है। यहाँ देखिए उत्तर प्रदेश में रायपुर नामक कोई भी वन्यजीव अभ्यारण्य स्थापित नहीं किया गया है, जो ये रायपुर है। यद्यपि रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना वर्ष 1977 में हुई थी। इसके अतिरिक्त देखिए 31 मई 1976 को 31 मई 1976 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कतरनिया घाट आरक्षित वन क्षेत्र को वन्य जीव विहार या वन्य जीवन विहार घोषित किया गया। आगे बढ़ते हैं, चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश का एक प्रमुख वन्यजीव अभ्यारण्य है, निम्नलिखित में से कहां पर अवस्थित है? तो ये जो चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य है ये चंदौली जनपद में, चंदौली जनपद में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी, उन्नीस सौ सत्तावन, नाइनटीन फिफ्टी सेवन में। विजय सागर पक्षी विहार, विजय सागर पक्षी विहार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो विजय सागर जो पक्षी विहार है ये महोबा में है। कहां पर है? महोबा में है। उत्तर प्रदेश के अमनगढ़ टाइगर रिजर्व निम्नलिखित में से किस टाइगर रिजर्व का हिस्सा है? तो ये कार्बेट टाइगर रिजर्व का हिस्सा है, टाइगर कार्बेट टाइगर रिजर्व का, ठीक है। उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड राज्य बनने के बाद जिम कॉर्बेट उत्तराखंड में चला गया और अमनगढ़ उत्तर प्रदेश में बना रहा। आगे चलते हैं, उत्तर प्रदेश में मयूर संरक्षण केंद्र निम्नलिखित में से किस स्थान या जनपद में स्थित है? तो ये आपका मथुरा में है। मयूर संरक्षण केंद्र आपका कहां पर है? मथुरा में है, ध्यान रखिएगा, मथुरा वृंदावन जनपद में। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है वन्यजीव अभ्यारण्य और उसकी अवस्थित के संबंध में? महावीर स्वामी अभ्यारण्य जो है ललितपुर में है, लाख बहोशी अभ्यारण्य कन्नौज में है, किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये बलरामपुर में नहीं है। किशनपुर वन्यजीव विहार जो है या वन्यजीव अभ्यारण्य ये लखीमपुर खीरी में है, ना कि बलरामपुर में। तो यहाँ पे सी वाला सही नहीं है। कैमूर अभ्यारण्य मिर्जापुर और सोनभद्र जनपद में है। अगला है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जनपद में अवस्थित है? दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो है ये लखीमपुर खीरी में है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? ये लखीमपुर खीरी में है।
ठीक है, लखीमपुर खीरी में, और यहीं पर लखीमपुर खीरी में किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य भी है। देखिए, मोहना और सुहेला नदी के बीच 775 वर्ग किलोमीटर वन्य क्षेत्र के रूप में 1861 में आरक्षित की गई थी और 1977 में सरकार ने लखीमपुर खीरी जिले के 614 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को दुधवा राष्ट्रीय उद्यान के रूप में आरक्षित किया। दुधवा से लगभग 30 किलोमीटर दूर स्थित एक अन्य आरक्षित क्षेत्र किशनपुर अभ्यारण्य एवं कतरनिया घाट को मिलाकर के उन्नीस सौ सतासी में दुधवा टाइगर रिजर्व, रिजर्व बनाया गया। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में स्थित है? कौन सा उत्तर प्रदेश में है? किशनपुर, सुराहताल, कतरनिया घाट, कालेश्वर। तो कतरनिया घाट जो है आपका, कतरनिया घाट देखिए उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है ये बताना है। तो किशनपुर, कतरनिया घाट, सुराहताल उत्तर प्रदेश में, परंतु कालेश्वर जो है, कालेश्वर ये उत्तर प्रदेश में नहीं है। कालेश्वर जो है आपका कहाँ पे है? कालेश्वर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा के यमुनानगर जिले में है, जिसको दिसंबर 2003 को राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। वहीं किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य ये उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी लखीमपुर खीरी जिले में है और ये किशनपुर दुधवा, जो किशनपुर है ये दुधवा राष्ट्रीय उद्यान का ही एक शाखा है। कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य ये उत्तर प्रदेश के बहराइच जिले में है और सुराहताल अभ्यारण्य ये उत्तर प्रदेश के बलिया जिले में है। बलिया जिले में इसे उन्नीस सौ इक्यानवे में एक पक्षी अभ्यारण्य के रूप में घोषित किया गया था। अगला है उत्तर प्रदेश में पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? तो पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र जो है महाराजगंज में। कहाँ पर? महाराजगंज में। नवंबर 2019 में पहला गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया गया। इस केंद्र का विकास हरियाणा के पिंजौर में स्थित देश के पहले जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र की तर्ज पर किया जाना है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित पक्षी अभ्यारण्यों में से कौन उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है? कौन सा उत्तर प्रदेश में नहीं? देखिए आपका पटना पक्षी में, पटना पक्षी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। जयप्रकाश पक्षी, जयप्रकाश नारायण पक्षी अभ्यारण्य ये भी उत्तर प्रदेश में। चित्रागुंडी पक्षी अभ्यारण्य, चित्रागुंडी पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में है और उधवा पक्षी अभ्यारण्य जो है झारखंड में है। तो इस प्रकार से तीन और चार जो है ये उत्तर प्रदेश में नहीं है, ध्यान रखिएगा। पटना पक्षी विहार पक्षी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के एटा जिले में है और जयप्रकाश नारायण पक्षी अभ्यारण्य ये या सुराहताल भी इसे कहते हैं, सुराहताल पक्षी अभ्यारण्य ये आपका बलिया जिले में है। आगे चलते हैं, वर्तमान में उत्तर प्रदेश में वन क्षेत्र कितना है? देखिए जो नवीनतम वन स्थिति रिपोर्ट 2021 है, इसके अनुसार उत्तर प्रदेश में कुल वनावरण एवं वृक्षावरण कितना है? 9.23, 9.23 आप 9.23 ही याद रखिएगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश में वन महोत्सव सप्ताह मनाया जाता है कब से कब तक? 1 जुलाई से 7 जुलाई, 1 जुलाई से 7 जुलाई के मध्य में। अगला है, दो सूचियां दी गई हैं, इन्हें हमें सुमेलित करना है कि कौन सा इसमें सही है। तो यहाँ पे सुमेल देख लेते हैं, देखिए एक सेकेंड। तो देखिए नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ पे है? ये उन्नाव में है। नवाबगंज पक्षी विहार उन्नाव में है। ओखला पक्षी विहार, ओखला पक्षी विहार कहाँ पे है? गाजियाबाद में है। समसपुर पक्षी विहार, समसपुर पक्षी विहार आपका रायबरेली में है। पार्वती आरंगा पक्षी विहार गोंडा में है। तो two three four one, two three four one B option हो जाएगा। नवाबगंज पक्षी विहार उन्नाव में, ओखला पक्षी विहार आपका गाजियाबाद में, समसपुर पक्षी विहार राय रायबरेली में, पार्वती अनंगा जो है ये आपका गोंडा में है। आगे चलते हैं, अगला है उत्तर प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार स्थित है कहाँ पर? तो अभी हमने बात की उन्नाव जिले में। कहाँ पर है? उन्नाव जनपद में है। अगला है, फिर से दो सूचियां हैं राज्य और राष्ट्रीय उद्यान के संबंध में, तो यहाँ पे हमें सुमेलित करना है। तो देखिए आपका उत्तर प्रदेश में आपका कौन सा है? उत्तर प्रदेश में आपका, उत्तर प्रदेश में राजा राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, देखिए ये उन्नीस सौ अट्ठानवे का क्वेश्चन है, चूंकि बाद में उत्तराखंड अलग बन गया तो राजाजी राजाजी जो राष्ट्रीय उद्यान है वर्तमान में उत्तराखंड में, तत्कालीन जब ये प्रश्न बना था उस समय ये उत्तर प्रदेश में था, तो यहाँ पे आप दो से मिलाइए। असम में कौन सा है? असम में आपका सिमलीपाल, सॉरी मानस है, असम में आपका मानस है, उड़ीसा में सिमलीपाल है, कर्नाटक में बांदीपुर है। ठीक है, तो two four three one B option. वर्तमान में ध्यान रखिएगा राजाजी जो है राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पे है? उत्तराखंड। चूंकि वर्ष 2000 में क्या है, उत्तराखंड बनने के बाद राजाजी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में चला गया। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? गंगा डॉल्फिन सेंचुरी संत कबीर नगर में नहीं, गंगा डॉल्फिन सेंचुरी सेंचुरी जो है ये भागलपुर में है, भागलपुर पटना में, तो यहाँ पर ए वाला सही नहीं है। भारतीय पशु अनुसंधान संस्थान बरेली जज्जल झज्जर नगर, ये इज्जत नगर बरेली में है। ठीक है, भारतीय पशु अनुसंधान संस्थान। पक्षी सेंचुरी भरतपुर में है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में एक बब्बर सफारी, बब्बर शेर सफारी स्थापित किया जा रहा है कहाँ पे? तो इटावा में। कहाँ पर स्थापित किया गया है? इटावा में। निम्नलिखित में से निम्नलिखित जनपदों में कौन सर्वाधिक वनाच्छादित है? तो वन स्थित रिपोर्ट 2021 के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वना, वनाच्छादित जनपद जो है वो कौन सा है? सोनभद्र है। और उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वन प्रतिशत वाले जो चार जिले हैं उसमें आपका सोनभद्र नंबर एक पर है, चंदौली दूसरे पे है, पीलीभीत तीसरे पे है और मिर्जापुर चौथे पे। सोनभद्र, चंदौली, पीलीभीत और मिर्जापुर। सुरहा ताल पक्षी विहार अवस्थित है कहाँ पे? तो सुरहा ताल कहाँ पे है? बलिया में। बलिया था डी ऑप्शन। ठीक है, सुरहा ताल या सुरहा गंगा और सुरहा ताल जो है ये गंगा और सरयू के दोआब में स्थित एक गोखुर झील है जो गंगा नदी द्वारा निर्मित है। यह यह ताल प्रवासी पक्षियों के लिए प्रसिद्ध है और सुरहा ताल पक्षी विहार की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे, नाइनटीन नाइनटी वन में की गई थी और ये बलिया जिले में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में लायन सफारी कहाँ बन रहा है? तो ये इटावा में। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी अभयारण्य उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो देखिए आपका समसपुर पक्षी अभ्यारण्य जो है ये कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। जबकि वेदांत वेदांत थंगल वेदांत थंगल पक्षी अभ्यारण्य ये तमिलनाडु में है। घटप्रभा पक्षी अभ्यारण्य कर्नाटक में है। जायकवाड़ी पक्षी अभ्यारण्य महाराष्ट्र में है। आगे बढ़ते हैं, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान हमारे राज्य के निम्न से किस जिले में स्थित है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो है लखीमपुर खीरी जिले में, लखीमपुर खीरी जिले में है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में? तो चंद्रप्रभा जो है ये आपका चंदौली जिले में है। कहाँ पे है? चंदौली जिले में, जो कि वाराणसी से सत्तर किलोमीटर दूर है। इस अभ्यारण्य की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन, नाइनटीन फिफ्टी सेवन में एशियाई शेरों को संरक्षण देने के लिए किया गया था। आगे बढ़ते हैं, चंद्रप्रभा चंद्रप्रभा मृगवन भारत के किस राज्य में है? तो ये उत्तर प्रदेश में, अभी हमने बात की उत्तर प्रदेश के चंदौली जिले में। निम्न वन्यजीव अभ्यारण्यों में से कौन सा उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो यहाँ पर देखिए चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में है।
आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश वन निगम कब स्थापित किया गया? उत्तर प्रदेश वन निगम जो है 25 नवंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को, 25 नवंबर 1974 को उत्तर प्रदेश वन निगम अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर के अंतर्गत 25 नवंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को उत्तर प्रदेश का उत्तर प्रदेश वन निगम की स्थापना की गई। इसका मुख्यालय कहाँ है? लखनऊ में। निम्नलिखित में से बाघों के संरक्षण संबंधित कौन सा स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो ये अमनगढ़ है। कौन सा है? अमनगढ़ है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला है यहाँ पर नदियां, झीलें एवं आर्द्रभूमि संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। शेखा झील, शेखा झील के नाम से एक राष्ट्रीय, एक नया राष्ट्रीय पक्षी विहार का विकास किया जा रहा है। कहां पर? तो अलीगढ़ में किया जा रहा है। शेखा झील भारत के उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले में स्थित एक ताजे पानी की झील है। प्रवासी पक्षियों के मुफीद इस झील को एक नए राष्ट्रीय पक्षी विहार के रूप में विकसित किया जा रहा है। आगे चलते हैं। सूर सरोवर, सूर सरोवर रामसर स्थल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सत्य है? दो कथन यहाँ पर दिए गए हैं। देखिए, यह उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी जिले में है? नहीं। जो सूर सरोवर रामसर स्थल है ये उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में स्थित मानव निर्मित जलाशय है, मानव निर्मित जलाशय है। इसे कीठम झील के नाम से भी जानते हैं। सूर सरोवर जो झील है इसे कीठम झील के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पर पहला गलत है। दूसरा, यह मानव निर्मित जलाशय ये सही है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन हो जाएगा। वर्तमान में जो है भारत में कुल 75 रामसर स्थल हैं, जिसमें से उत्तर प्रदेश में 10 हैं और सबसे अधिक कहाँ पे हैं? तमिलनाडु में 14 हैं। गंगा नदी उत्तर प्रदेश, गंगा नदी उत्तर प्रदेश के किस जनपद में प्रवेश करती है? तो गंगा नदी जो है उत्तर प्रदेश में बिजनौर से, कहाँ से? बिजनौर जनपद से प्रवेश करती है। उत्तर प्रदेश के 28 जिलों से होकर के गंगा नदी बहती है। गंगा नदी के किनारे स्थित उत्तर प्रदेश के जो प्रमुख कुछ शहर हैं उसमें प्रयागराज, वाराणसी, कानपुर, कन्नौज, मिर्जापुर, गाजीपुर, बालिया, बलिया इत्यादि हैं। भारत सरकार द्वारा नवंबर 2008 में गंगा नदी को भारत की राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया था 2008 में। निम्नलिखित में से कौन सा रामसर स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है? देखिए, आपका सूर सरोवर है आगरा में, समसपुर पक्षी विहार है ये रायबरेली में, सरसई, सरसई नवार झील भी है, सरसई नवार झील, झील जो है ये इटावा में है। सुरिनसर मानसर झील, सुरिनसर मानसर झील ये कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर के जम्मू में है, जम्मू कश्मीर के जम्मू में है। आगे चलते हैं, अगला है निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश राज्य से प्रवाहित नहीं होती? देखिए यहां पर देखिए गंडक नदी का उद्गम नेपाल हिमालय से होता है, जहां इसे शालीग्रामी या सालग्रामी और मैदानी भागों में नारायणी और सप्तगंडकी कहते हैं। यह नदी उत्तर प्रदेश के महाराजगंज कुशीनगर जिले तथा बिहार राज्य की सीमा बनाती हुई पटना के पास गंगा मिल जाती है। सोन नदी मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलकर उत्तर प्रदेश के सोनभद्र और मिर्जापुर जिलों से प्रवाहित होकर पटना में गंगा से मिलती है। हिंडन नदी सहारनपुर जनपद में कालूवाला खोल नामक शिवालिक की पहाड़ियों से निकलकर मुजफ्फरनगर, शामली, गाजियाबाद होते हुए गौतम बुद्ध नगर जनपद में यमुना में मिल जाती है। शारदा नदी को ही काली या महाकाली नदी कहा जाता है। यह नदी उत्तराखंड राज्य के पिथौरागढ़ से निकलकर उत्तराखंड व नेपाल की सीमा निर्धारित करती हुई उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होकर के बहराम घाट, बाराबंकी के बहराम घाट के निकट करनाली तथा घाघरा नदी में मिल जाती है। इस प्रकार से इसमें से कोई भी उत्तर सही नहीं है, परंतु आयोग ने किसको माना है? आयोग ने जो गंडक नदी को माना है। गंडक नदी जिसका उद्गम नेपाल से होता है और इसे शालीग्रामी या सालग्रामी कहते हैं। और यह नदी उत्तर प्रदेश के महाराजगंज कुशीनगर जिले तथा बिहार राज्य की सीमा बनाती हुई पटना में गंगा के पास मिल जाती है। ठीक है, आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है झील और स्थान के संबंध में? तो यहाँ पर देखिए कौन सा सुमेलित नहीं है। सौज झील कहाँ पे? सौज झील मैनपुरी में है, शेखा झील अलीगढ़ में, बखिरा झील संत कबीर नगर में, परंतु सरसई झील कहाँ पे है? ये आगरा में नहीं है, ये इटावा में, सरसई इटावा में है। ठीक है, सौज आपका मैनपुरी में है, शेखा अलीगढ़ में, बखिरा संत कबीर नगर में है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सा सही सुमेलित नहीं है? देखिए वाराणसी गंगा किनारे है, सुल्तानपुर जो है गोमती किनारे है, गोरखपुर कोसी की नहीं राप्ती नदी के किनारे है, राप्ती नदी के किनारे है। ठीक है, यहाँ पे सी वाला सही नहीं है। अयोध्या सरयू के किनारे है। आगे बढ़ते हैं, देवदरी एवं राजदरी, देवदरी एवं राजदरी जलप्रपात निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? तो देवदरी और राजदरी जलप्रपात जो है चंदौली जिले में। कहाँ पर है? चंदौली जिले में है। यह चंद्रपुर वन्यजीव अभ्यारण्य में राजदरी और देवदरी झरने पाए जाते हैं। यह अभ्यारण्य जो है एशियाई शेरों को बचाने के लिए स्थापित किया गया था। निम्नलिखित में से किस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र सर्वाधिक है? महानंदा, सोन, रामगंगा, गंडक में। तो इन, इन चारों में से सोन का जल ग्रहण क्षेत्र सर्वाधिक है। सोन नदी अमरकंटक पहाड़ी के शोशाकुंड नामक स्थान से निकलकर पूर्व की ओर मध्य प्रदेश में बहने के बाद उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में बहती हुई बिहार में प्रवेश कर जाती है और पटना के निकट गंगा में मिल जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है नगर या कस्बा और किस नदी के किनारे है? तो बिठूर जो है गंगा नदी के किनारे है, गोरखपुर राप्ती के, जौनपुर जो है सई नदी के किनारे नहीं, जौनपुर गोमती नदी के किनारे है। ठीक है, कौशाम्बी यमुना नदी के किनारे है। गंगा प्रदेश के 28 जिलों से जबकि यमुना 19 जिलों से होकर के बहती है, याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश के निम्न से कौन सा क्षेत्र सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित है? पश्चिमी क्षेत्र, पूर्वी क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र, मध्य क्षेत्र। तो इसमें पूर्वी क्षेत्र जो है सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है। सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित क्षेत्र उत्तर प्रदेश का पूर्वी क्षेत्र है, इसे भौगोलिक रूप से तराई क्षेत्र कहा जाता है। यह क्षेत्र समतल और नम है। इसका निर्माण महीन अवसादों से हुआ है। दक्षिण के पठारी क्षेत्र तथा मध्य के मैदानी भाग, मैदानी क्षेत्र या गंगा यमुना का दोआब को मध्य क्षेत्र कहते हैं। ठीक है, जो गंगा यमुना का दोआब है उसे मध्य क्षेत्र कहते हैं। यमुना व गंडक नदियां इस विशाल मैदानी प्रदेश की क्रमशः पश्चिमी और पूर्वी सीमाएं निर्धारित करती हैं। इसका ढाल उत्तर पश्चिम से, इसका ढाल जो है वो उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर इस प्रकार से। ठीक है, और उत्तरी क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र हिमालय से लगा पहाड़ी पठारी क्षेत्र, जो उत्तरी क्षेत्र है वो हिमालय से लगा पठारी क्षेत्र है। यहाँ बाढ़ आने की संभावना कम होती है, जबकि पश्चिमी क्षेत्र की ऊंचाई 80 से 250 मीटर तक, 80 से पच्चीस सौ दो, सॉरी, अस्सी से 250 मीटर तक है, जहां अनेक क्षेत्रीय नदियों द्वारा कॉप मिट्टी, कीचड़ एवं बालू निर्मित एक अत्यंत उपजाऊ क्षेत्र है। आगे बढ़ते हैं, दो सूचियां यहाँ पे दी हैं, नगर और नदी। तो देखिए आपका चित्रकूट जो है आपका मंदाकिनी नदी किनारे है, चार से मिलाइए। जौनपुर जो है गोमती नदी के किनारे है, दो से मिलाइए। मथुरा आपका यमुना के किनारे है और अयोध्या सरयू के किनारे तीन। तो four two one three, four two one three B option हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में किस स्थल को रामसर स्थल के रूप में नामित किया गया है?
तो ऊपरी गंगा, देखिए वर्तमान में जो है आपके दस ऐसे राम, दस रामसर स्थल हैं उत्तर प्रदेश में, ठीक है। ऊपरी गंगा नदी जो है उत्तर प्रदेश का पहला रामसर स्थल था, ये बुलंदशहर में 2005 में, ठीक है। वर्तमान में दस हैं, कौन कौन से? सरसई नवर झील, सरसई नवर झील इटावा में, समान पक्षी विहार मैनपुरी में, समान पक्षी विहार मैनपुरी में है। वहीं पे समसपुर पक्षी विहार रायबरेली में है, शांडी पक्षी विहार हरदोई में है, पार्वती अरंगा पक्षी विहार गोंडा में है, नवाबगंज पक्षी विहार उन्नाव में है, सुर सरोवर या केथम झील आगरा में है, ठीक है। हाल ही में मतलब और हैदरपुर वन्यजीव विहार जो है, जो कि मुजफ्फरनगर बिजनौर में है, ये दसवां है और दसवां है। इसके साथ ही साथ जो ये आपके हैं, इसके अतिरिक्त आपका हैदरपुर वन्यजीव अभ्यारण्य है और बखिरा वन्यजीव अभ्यारण्य, ये भी जो है मतलब पहले आठ थे, दो और शामिल हो गए, पूरे दस हो गए हैं। हैदरपुर आपका मुजफ्फरनगर बिजनौर में है और आपका बखिरा जो है संत कबीर नगर में है। यहाँ ध्यान रखिएगा, हैदरपुर रामसर स्थल स्थल जो है हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य के निकट में स्थित है। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।